हेलो एवरीवण वैलकम बेगवाज चैनल कैसे हैं आप सब कि आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं अच्छी हूं और मैं कर रही हूं अभी क्ली यानि की बर्तनों की क्लीनिंग तो जैसे की आज दिन है थर्सटे और डेट है 28 मेरा काम हो गया था जल्दी फिनिश तो मैंने ब्रैक्वास्ट करके सबसे पहले आई हूं मैं किच्छन में क्यूंकि जब तक किच्छन क्लीन ना हो तो मुझे चैन नहीं पड़ता है तो इसे लगता है कि हम सब चीज से फ्री हो गए तो थोड़े से बरतन बगगा थे मैं वही क्लीन कर रही थी और मैंने सुचा कि मैं साथ साथ में कर देती है तो मैंने साथ साथ में अपना व्लॉग भी स्टार्ट कर दिया है और कड़ाई में बचगी थी थोड़ी से सबजी तो मैं उसको भी निकाल लेती हूं थोड़ी थो नहीं काफी सबजी बच्ची रही है तो आज मैं थी मैंने आलू गोवी की सबजी आलू गोवी मटर की मिक सबजी थी और झाण हाई चापाती घृष्कित काफ़ प्राथा जैसे इन्हों ने खायता प्राथा तो इनकी लिए प्राथा और मैं अपने कीचन में जयादा बड़तन नहीं रखंगे हूं मैं सात सात में ही जैसे जो ब्रेकफेस्ट करता रहता है तो मैं सात सात में ही वर्तन बस अब ये कढ़ाई है तो मैं कढ़ाई क्लीन कर लेती हूं और फोड़ी और कीचन क्लीनिंग कर लेती हूं उसके बाद आप लोग से मिलती हूं आप लोगों ने मैं हो रही थी रेडी एरो मैं कहीं जा रही हूं बाहर तो मैं जा रही हूं दाग घर यानि की पोस्ट आफिस मुझे कुछ काम है इसलिए और मैं पहन रही थी ये एरिंग छोटो-छोटो से हैं तो मैं पहन लेती हूं पहले तो यह रहिए मैंने पहन लिये हैं कैसे लग रहे हैं प्लीज कमेंट करके बताएगा जरूर और मैं ऐसे घर में चोटे से एरिंग पहन लेती हूं क्योंकि मुझे रात को रात को रहन के नीव नहीं आती है जाए वह गोल्ड के और आटिशल मैं उनको पहन के नहीं सो सकते हू तो मैं मॉर्णिंग में पहन लेती हूँ और रात को मैं उतार देती हूँ और कभी-कभी नहीं भी पहनती हूँ चलता है तो चलिए पहले मैं आ जाती हूँ पोस्ट अफिस से पना काम करके फिर लोगों से मिलते हैं कि मैं होगी थी रेडी और मैं जाही री थी बड़ मुझे बाहर एक इसी चीज दिखी तो मैंने सुचा कि मुझे आप लोग कि संग शेयर करनी चीए आप लोग तो चलिए मैं दिखाती हूँ आप लोग को वह चीज मुग्या है तो वह है कैं यह स्टॉबेरी हैं तुकी हाना हैं यह च्रॉभेरी हो चुक आध्यिम पहले ही रिए웠 verbs कर रहा है और यह यहां पर फिर यहां पर बी और यह लिखे यह तो यह strawberry मैंने सुचा है कि आज हलकी red है तो मैं आप लोग को दिखा देती हूँ तो मैं यही दिखारती है आप लोगों को तो चलिए पहले में हुखके आजाती हूँ फिर आप लोगों से मिलती हूँ तो मैं आगी थी पोस्ट ओफिस से आए मैंने की एढे मैं किया थोड़ी देर रैस्ति क्योंकि बाहर बहर किल फैंच लाके नीचे बैट गए हूँ और अभी आई हूँ मैं किचन में क्योंकि मुझे करने थी इक दो कब क्या में क्यूंकि नमक नमक उडबाने था यहां नमक क बाद और यहां पर दाल निक्स करें दाल की तो अरर और मलका की दाल यानि कि यलो वाली और रेड वाली दाल कि मैंने मिक्सक्राइए और मैं डालूँगी इस जार में तो मैं इस जार में डाल दी है दाल हम लोग क्या करते हैं कि हमारा राशन आता है तो हमारे पास हम उसको एक जगा स्टोर करके रग देते हैं और हमने चोटे-चोटे ऐसे जार बना रखे हैं तो जिसमें हम लोग जैसे-जैसे खतम होता रहता है वैसे वैसे ट्रासफर करके इसको रोज डेली के यूज के लिए अब मुझे मुझे स्टोरे से नहीं निकालनी पड़ेगी जो मैंने यह रखी विया मैं यही से निकाल के बना लूँगी ऐसे मैंने यह नमक के लिए वे डबा बनाया ऐसे हम लोग ने सारे चिश्ट्रे बना रखे हैं और मसाला दानी तो है यह अलग उसमें अलग निकाल के रखते हैं तो यही काम था मुझे आज यह दो चीज़े होगी तो मैं यह कर रही थी तो पहले मैंने प्लीस आप लोग भी रताइएगा तो चलिए पहले मैं यह सब समेट लेती हूं उसके बाद फिर आप लोगों से मिलती हूं मैं फिर रोम में बैठेंगे बाते रोम में मैठेंगे तो गाइस मैं किचन से आगए थी और किचन में जो कुछ भी दाल और नमक बगएर प्लीस आप लोगी कि मैं पान से दस मिन तो फैन के नीचे ही बैठी ही और फिर उसके बाद मैं गई थी किचन में किचन का काम करने के लिए और जो कि पोस्ट आफिस दूर नहीं है दो से तीन मिनटी लगते है और आस तो इती भीड भी नहीं थी तो मेरा काम हो गय था जल् अभी में पंधर वाली है क्योंकि मैं आप ज़या द एन्दर जाती हूं तो मुझे तendes कनी लगती है और अभी मैंने पांन चेला है लगारा है ठीक सिर्म शुर्यार को तो अपन कम क्लीं हो गही है वहीं आज नहीं है वह भी नहीं है अपनी पताचला है झाद मोर्ण के मैं आपको बताना कीज ओर और अरंग मेरा है अर्फरेवरेट फुरूट मुझे सारे फुरूट में और अरंग सबसे जादा पसने है जब अर्फ लगता है और आप लोगो को अच्छा लगता है प्लीज कमेंट करके बताईगा जरूर डिचोकेत से कल वोसे नेने सब जर भी करनí के व्रण भी और चहली है , जो भीडिस दो परारी मुद्स दोकि और एंड मेरे ब्ल जो ड्हीच तो यह दिख्यु दिधी और टेटीशिदल नेसी टोडोग आप सत्रेशिक भी प्रेंड़ हो Okay bye bye, मिलते हैं अपने नेक्स व्लोग में, तब तक के लिए, bye bye.